नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। अदालत की 44 पेशियाँ, पंद्रह हजार का खर्च और तीन साल की लंबी लड़ाई के बाद सागर के छात्र ने माध्यमिक शिक्षा मंडल को अपनी गलती सुधारने के लिए विवश कर दिया। छात्र बारहवीं क्लास की मार्कशीट में एक नंबर बढ़वाने के लिए संघर्ष कर रहा था, लेकिन तब उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा जब बोर्ड ने 28 नंबर बढ़ा दिए। यह एक छात्र की अपनी योग्यता और अन्याय के खिलाफ लड़ने की कहानी है। सागर के कबीर मंदिर के पास परकोटा में रहने वाले हेमंत शुक्ला के बेटे शांतनु शुक्ला ने बारहवीं की पढ़ाई कॉमर्स विषय लेकर एक्सीलेंस स्कूल सागर से की। उसने साल 2018 में माध्यमिक शिक्षा मंडल की बारहवीं की परीक्षा चौहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत अंक लाकर पास की। शांतनु को पूरी उम्मीद थी कि उनके मार्क्स 75 से 80 प्रतिशत के बीच आएंगे। एक नंबर कम आने से उनके ओवरऑल मार्क्स 75 प्रतिशत भी नहीं आए और वह मुख्यमंत्री मेधावी योजना से भी वंचित हो गए। उन्हें सबसे कम 50 मार्क्स बुक कीपिंग और अकाउंटिंग सब्जेक्ट में मिले। शांतनु बेहद निराश हुए, लेकिन अपना हौसला नहीं खोया। शांतनु ने बताया कि उन्होंने परिवार से चर्चा कर रीटोटलिंग के लिए अप्लाई किया, लेकिन रिजल्ट जस का तस आया। जब बोर्ड के रवैये से उन्हें निराशा मिली तो अदालत का दरवाज़ा खटखटाया और Madhya Pradesh हाईकोर्ट में याचिका लगाई। कोर्ट ने सुनवाई करते हुए माध्यमिक शिक्षा मंडल को दोबारा मूल्यांकन करने के आदेश दिए। शांतनु शुक्ला ने कहा कि उन्हें भरोसा था कि उनका रिजल्ट 75 प्रतिशत से ऊपर ही आएगा। रीटोटलिंग के लिए अप्लाई किया गया तो उसमें एक भी नंबर नहीं बढ़ा। उन्होंने बोर्ड में अप्लाई कर बुक कीपिंग और अकाउंटिंग सब्जेक्ट की कॉपी निकलवाई। प्रश्न के उत्तर पर सही निशान लगे थे। बोर्ड के रवैये से दुखी शांतनु ने साल 2018 में ही जबलपुर हाईकोर्ट के वकील रामेश्वर सिंह के जरिए पिटीशन लगाई, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते दो साल तक मामले में सुनवाई नहीं हुई। इसके बाद जब सुनवाई शुरू हुई तो कोर्ट के छह नोटिस जारी करने पर भी बोर्ड की ओर से कोई पक्ष नहीं रखा गया। पूरे मामले में करीब चौवालीस पेशियां हुई। फिर 21 फरवरी को अचानक बोर्ड से शांतनु को नई मार्कशीट मिल गई, जिसमें उसे अस्सी दशमलव चार प्रतिशत अंक मिले। शांतनु ने बताया कि विभाग की गलती से वह मुख्यमंत्री मेधावी छात्र योजना से वंचित हुए थे। अब वह मेधावी छात्र योजना के लिए आवेदन करेंगे। इसके लिए जिला शिक्षा अधिकारी और माध्यमिक शिक्षा मंडल में आवेदन किया जाएगा। बता दें, इस योजना में बोर्ड परीक्षा में 75 प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की आर्थिक मदद की जाती है।